दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं बिजनेस स्टैट्स और एनालिसिस की, और इस सीरीज़ में हम लोगों ने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर लिया है, जैसे measure of central tendency, measure of dispersion, इन सारे टॉपिक्स को हम लोगों ने कवर कर लिया है। और आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने जा रहे हैं दोस्तों, हम कुछ एक मिसलिनियस क्वेश्चंस को लेंगे और उन मिसलिनियस क्वेश्चंस को लेने के बाद में हम लोग उसके सॉल्यूशंस को देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो इसका ये पर्पज़ है कि आप सभी तरीके के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं आपके एग्जामिनेशंस में वो आप सभी कर पाओ, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस आपसे इस तरीके से पूछा जा सकता है, जैसे कि फॉलोइंग डेटा, मतलब कि एक तरीके से आपको डेटा बना करके दे दिया जाएगा, उसमें डेली वेजेस है। मान लो कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि following data represents daily wages paid to the paid to workers in two factories A and B, यानी कि यहाँ पर दो फैक्ट्रीज दी गई हैं, ए और बी, दो फैक्ट्री हैं। दो फैक्ट्री के अंदर जो भी, जो भी वर्कर्स हैं, ठीक है, उनके, उनके अकॉर्डिंग उनको वेज कितनी दी जाती है, यहाँ पर ये चीज़ डिफाइन करा गया है, ठीक है। तो अब हमारे पास में क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि find the average wage in both factories. Average एक तो पूछ रहा है, यानी कि मेजर कुछ एक, मतलब कि इसको कुछ भी निकाल करके आपको मीन निकालनी है। जब भी एवरेज पूछता है तो एवरेज का मतलब क्या होता है, आपको एक्स एक्स बार निकालना होता है, ठीक है। तो एक्स बार कैसे निकाला जाता है, कॉन्टिन्यूअस सीरीज दी गई हो और कॉन्टिन्यूअस सीरीज के अंदर हम लोग मीन को किस तरीके से निकालते हैं, एक तो ये चीज़ आपको आनी चाहिए, ठीक है। तो किस तरीके से निकालेंगे अभी हम लोग ये चीज़ देखते हैं। और दूसरी चीज़ हमारी क्वेश्चन में क्या पूछ रही है कि which factory has a more consistent wage structure. अब जब दोनों में कम, कभी भी कंपैरिजन की बात आती है ना, जब भी मतलब कि ये पूछा जाता है कि कौन कंसिस्टेंट है, लाइक जो भी कोई दो प्लेयर्स हों, दो प्लेयर्स खेल रहे हों लगातार, ठीक है, तो कंसिस्टेंट प्लेयर की बात करी जाए, मान लो कि एक प्लेयर है उसके अंदर उस, उसका आ रहा है बीस, तीस, चालीस, पचास, इस तरीके से नंबर्स आ रहे हैं, उसके रन्स आ रहे हैं। बट दूसरा प्लेयर हो उसके अंदर उसके आ रहे हैं कभी दस, कभी नब्बे, कभी जीरो भी आ जा रहा है, ठीक है। तो कंसिस्टेंट कौन है, कंसिस्टेंट जो है वो पहला वाला है, ठीक है, क्योंकि वो एक रेंज के अंदर नंबर्स को लेकर के आ रहा है। जबकि सेकंड वाला क्या है, कभी जीरो भी लेकर के आ रहा है, कभी नाइन्टी भी लेकर के आ रहा, ठीक है, तो उसका कोई मतलब नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब कि जब भी कभी आपसे इस तरीके के कंसिस्टेंट का वर्ड का पूछा जाए तो आपको वहाँ पर वेरिएंस निकालना है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकालना है। और कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस को किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, इस चीज़ को हम लोगों ने अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है अपने नेक्स्ट जो भी लास्ट वीडियो लेक्चर्स हैं उनमें हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको, इन दोनों क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम लोग अलग-अलग सबसे पहले लेंगे। हमको क्या करना पड़ेगा, दोनों फैक्ट्रीज का अलग-अलग डेटा को कैलकुलेट करना पड़ेगा। यहाँ पर ए के लिए अलग और बी के लिए अलग, ठीक है। उन दोनों का यहाँ पर इंटरवल्स तो सेम रहेगा, लेकिन जो फ्रीक्वेंसीज हैं यहाँ पर वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो जब हमारे पास में जब फ्रीक्वेंसीज चेंज हो जाएगी तो हमको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पर उसके अकॉर्डिंग डेटा को अरेंज करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए कि फॉर फैक्ट्री ए, ए फैक्ट्री के लिए क्या करना है, हमको डेली वेजेस लिखना है, उसका जो भी एफ वन है मतलब कि एफ है उसको लिखना है। मिड वैल्यू आपको निकालना आता है कि हंड्रेड प्लस फिफ्टी करोगे डिवाइडेड बाई टू करोगे सेवेंटी फाइव आएगा। इसी तरीके से one hundred plus one hundred fifty करोगे डिवाइडेड बाई टू करोगे वन ट्वेंटी फाइव आएगा। इस तरीके से आप सारी चीज़ों का मिड वैल्यू निकाल लोगे। मिड वैल्यू निकालने के बाद में कॉन्टीन्यूअस सीरीज दी गई हो तो एफ एक्स निकालते हैं। एफ एक्स किस तरीके से निकालते हैं, seventy five into seven five twenty five, one twenty five into thirty one three eight seven five. इस तरीके से आपने एफ एक्स भी निकाल लिया, ठीक है। अब जब आप आपने एफ एक्स निकाल लिया, एफ एक्स निकालने के बाद में क्या करना है आपको, नॉर्मल सिंपल सा ये फॉर्मूला लगा देना है जिससे कि आप मीन को कैलकुलेट करते हो और आपकी यहाँ पर मीन आ जाएगी 195। तो यहाँ पर आपकी जब मीन आ जाएगी 195, तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक जो पहला वाला क्वेश्चन था वो तो क्लियर हो गया, इसकी एवरेज पूछ रहा था तो एवरेज पहली वाली फैक्ट्री की कितनी आ गई 195। तो आपको कुछ एक नंबर्स मिल जाएंगे क्योंकि आपने एक पार्ट क्वेश्चन का सॉल्व कर लिया है। अभी हमको पूछ रहा है कि कंसिस्टेंसी भी बतानी है, उसकी कंसिस्टेंट भी बताने कि कौन कंसिस्टेंट है। तो मैंने क्या आपको बोला कि कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस भी निकालना है, वेरिएंस। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमको स्टैंडर्ड डेरिवेशन निकालना पड़ेगा। स्टैंडर्ड डेरिवेशन को निकालने के बाद में हम क्या निकालेंगे, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकालेंगे। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड डेरिवेशन का फॉर्मूला क्या होता है, स्टैंडर्ड डेरिवेशन को हम लोग दो तरीके से कैलकुलेट करते हैं। एक तो हमारे पास में जब पॉइंट्स में वैल्यूज़ गिवन होती है तो हम उसके लिए दूसरे फॉर्मूले को लगाते हैं, और जब होल नंबर दिया जाता है तो हम दूसरे फॉर्मूले को लगाते हैं। तो यहाँ पर होल नंबर है, होल नंबर के लिए हम लोग इसी वाले फॉर्मूले को अप्लाई करते हैं, और इस वाले फॉर्मूले को अप्लाई करने के लिए हमको x माइनस एक्स बार का स्क्वायर इंटू एफ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि x माइनस एक्स बार सबसे पहले हम लोगों ने निकाल लिया। X तो हमको पता है कि यहाँ पर x 75 है, 125 है, बट x बार अभी हम लोगों ने निकाला है ना, x बार हमारा कितना निकल करके आया है यहाँ पर, x बार देखो कितना निकल करके आया, 195 निकला है ना। तो यहाँ पर से 75 माइनस वन नाइन्टी फाइव करोगे कितना आएगा, 120 आएगा। 125 माइनस वन वन नाइन्टी फाइव करोगे कितना आएगा, माइनस का 70। और ये सारी चीज़ों को हमको क्या करना है, इनका एक तो स्क्वायर करना है। 120 का स्क्वायर करोगे तो जो भी आंसर आएगा उसके बाद में उसका एफ से मल्टीप्लाई करवा दोगे। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने बार बार सीखी हैं। तो इसका हमको क्या करना है, सबमिशन निकाल लेना है। सबमिशन निकालने के बाद में आपको पता है कि इन्हीं वैल्यूज़ को हमको क्या करना है, यहाँ पर से पुट कर देना है। और पुट करने के बाद में जब अंडर रूट के बाद से आप वैल्यू निकालोगे तो ये निकल करके आ जाएगा 82.5, 82.5 निकल करके आ जाएगा। और अब आपको यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस का क्या फॉर्मूला होता है। कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस का फॉर्मूला होता है जो भी आपका स्टैंडर्ड डेरिवेशन आया, स्टैंडर्ड डेरिवेशन से आपने जो भी एक्स बार को जो भी आपकी मीन निकल के आई उससे उसको डिवाइड करो, इंटू हंड्रेड करो।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने सीखी किस तरीके से कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकाला जाता है। ये जो भी जो भी आंसर आ गया यहाँ पर आप देख लो क्या आंसर आया, ठीक है। तो अभी हमको पहला जो क्वेश्चन है उसका हमारा क्लियर हो गया फैक्ट्री ए के लिए। अब बात आती है फैक्ट्री बी के लिए। तो फैक्ट्री बी के लिए भी हम सिंपल सा जैसे भी मीन कैलकुलेट हम लोगों ने किया है ना वैसे ही कैलकुलेट करेंगे। मिड वैल्यू निकालेंगे, एफ करेंगे, एफ एक्स निकाल लेंगे। उसके बाद में हम लोगों को क्या करना है, नीचे जाना है और नीचे जाकर के हमारा यहाँ पर एक्स बार कितना आया, 190 आ गया। जैसे कैलकुलेट करना मैंने बताया ना वैसे ही कैलकुलेट करना है एक्स बार को। कैलकुलेट करने के बाद में हमको क्या करना है, जब हमारे पास में आ गया तो हमको स्टैंडर्ड डेरिवेशन निकालना होता है। स्टैंडर्ड डेरिवेशन हमको किस टर्म में निकालना है, कौन से फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ होगा, क्योंकि होल नंबर है तो होल नंबर के लिए हमारा सेम फॉर्मूला यूज़ होगा जो अभी हम लोगों ने फैक्ट्री ए के लिए यूज़ किया है, ठीक है। सो अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर से x माइनस एक्स बार को भी निकाल लो, f into x minus x bar का होल स्क्वायर निकाल लो। इन सारी चीज़ों को निकालने के बाद में इसका सबमिशन निकाल लोगे, जब आपको इस बात में इसका सबमिशन आ जाएगा तो उससे आप यहाँ पर स्टैंडर्ड डेरिवेशन को कैलकुलेट कर लोगे। जब आपके पास में एक बार स्टैंडर्ड डेरिवेशन आ जाएगा तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर standard deviation upon mean into hundred कर दोगे, जितना आंसर आ जाएगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोनों के पास में आपके पास में डेटा जो भी है वो गिवन है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस पता चल रहा है। बी के लिए thirty five point sixty two आया है और ए के लिए कितना आया है forty two point thirty one. तो वेरिएंस जो भी इसका आपको पता चलना चाहिए, जो भी कंसिस्टेंसी की अगर पता लगाना होता है ना, तो जिसका नंबर कम होता है, जिसका नंबर कम होता है वही ज़्यादा कंसिस्टेंट होता है। सपोज कि अगर ए का कम होता तो वो ज़्यादा कंसिस्टेंट होता, और अगर बी का कम हुआ है तो यहाँ पर बी कंसिस्टेंट ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पर 42 आ रहा था ए के लिए और बी के लिए कितना आ रहा है 35 आ रहा है। तो कम कौन सा है, कम वाला तो ये, तो कम के लिए जो भी कम होगा वही हमारा क्या होगा, factory B has more consistent, मतलब जो फैक्ट्री बी है वो क्या है, ज़्यादा कंसिस्टेंट है। इस तरीके से हमने अपने आज के इस फॉर्म मूल जो भी क्वेश्चन है उसको हम लोगों ने देख लिया है किस तरीके से हमको कैलकुलेट करना है इस, इस पूरे फॉर्मूले को। अभी आप यहाँ पर ये सोच रहे हो कि इतना बड़ा बड़ा डेटा है, उन सभी को कैसे कैलकुलेट करेंगे, बहुत टाइम लगेगा। तो मैं आपको बताया है कि आपको एग्जामिनेशंस में कैलकुलेटर ले जाना अलाउड है, ठीक है। तो उन सारे हेल्प से, उन सभी की हेल्प से आप आराम से इजीली कैलकुलेट कर पाओगे, ठीक है। कोई भी कॉम कोई भी डाउट होता है तो उसको पूछ लिया करो, और पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फेसबुक पेज होगा वहाँ पर से आपको नोट्स वगैरह सारे प्रोवाइड हो जाएंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए क्वेश्चन के साथ में। Till then take care, thank you and bye.